दोस्तों, मैं दावे से कह सकता हूं कि इन पेड़ पौधों को घर में लगाने से सबसे बड़ी तबाही घर में आती है और यकीन माने माता लक्ष्मी भी उल्टे पांव वापस चली जाती है। फौरन अपने घर से इन पेड़ पौधों को जितना जल्दी हो सके घर से कहीं बाहर लगा दें। दोस्तों, धन प्राप्ति के लिए हर कोई माँ लक्ष्मी की पूजा करता है और साथ ही घर में सुख शांति एवं हरियाली के लिए Ped paudhe भी लगाते हैं। लेकिन क्या आपको पता है, यही वृक्ष आपके लिए मुसीबत का सबक बन सकता है। दरअसल वास्तुशास्त्र के अनुसार घर के आंगन में कुछ खास पेड़ों को कभी नहीं लगाना चाहिए। इससे घर में लक्ष्मी कभी नहीं टिकती। इसमें से एक वृक्ष तो ऐसा है जिस पर रहता है भूतों का टोला। अगर आपके घर में भी लगे हैं यही Ped paudhe तो हो जाए सतर्क और ऐसे पौधों को घर से बाहर कहीं दूर लगा दें। तो चलिए जानते हैं। दोस्तों, नंबर वन, वैसे तो खट्टी मीठी इमली सबको बहुत पसंद है, लेकिन इसे घर में लगाना अशुभ माना जाता है। इसे नकारात्मकता का प्रतीक माना जाता है। इसे घर के आंगन में लगाने से गरीबी आती है। इमली का पेड़ बुरी शक्तियों को भी आकर्षित करता है, इसीलिए इस पर भूत प्रेतों का वास होता है। उनके प्रभाव से घर की तरक्की रुक जाती है। आज के युग में भी इमली के पेड़ के इर्द गिर्द भूत प्रेत रात के समय आपको दिखाई दे सकते हैं। आप इस बारे में आस पड़ोस में रहने वाले लोगों से पूछताछ कर सकते हैं। दोस्तों, नंबर टू, बेर का पेड़। बेर का पेड़ लगाने से भूतों का आभास होता है, क्योंकि वाकई में बेर के पेड़ पर नकारात्मकता का साया माना जाता है, जिसके चलते घर में कई ऐसी दुर्घटनाएं होती रहती हैं जिसकी आपको खबर तक नहीं पड़ती। इसी के साथ ही धन की बचत भी नहीं हो पाती, इसीलिए इस पेड़ को आप घर से कहीं बाहर लगा दें। दोस्तों, नंबर थ्री, नागफनी का पौधा। वास्तुशास्त्र के अनुसार नागफनी का पौधा जिस घर में अगर गलती से भी जो व्यक्ति लगा लेता है तो उसके घर में झगड़े आदि, अशांति, दुर्घटनाएं, बच्चे बीमार, अक्सर ये सारी समस्याएं होती रहती हैं। ऐसे में घर की तरक्की भी रुक जाती है। अक्सर आपने देखा होगा कि रेगिस्तान में नागफनी का पौधा होने के कारण दूर-दूर तक ना ही पानी मिलता है और ना ही कोई व्यक्ति, इसीलिए इस पौधे को अशुभ माना जाता है।
जानकारों की माने तो जानवर या छोटे बच्चों के जब इसके कांटे लग जाते हैं तो बहुत बड़ा इन्फेक्शन हो जाता है, जिससे बच्चों की जान भी जा सकती है। दोस्तों, जानकारी पसंद आए तो एक लाइक तो जरूर ही करें। धन्यवाद।